क्लास 11 बटा आज नेक्स्ट टॉपिक है हमारा वाग डन अगेंस्ट फ्रिक्शन इसमें दो तरह के केसी जाते हैं एक तो अलोंग दा होरिजॉंटल सॉफिस है दूसरा आपके पास इंक्लाइंट सॉफिस का होता है तो पहले होरिजॉंटल सॉफिस के उपर अगर कोई अब् सुच्टेशन में हमें कुछ वाग करना पढ़ता है उसको मूव करवाने के लिए तो वह वाग जो है वह हम कैल्फुलेट करेंगे डाइग्राम को यहां कॉंसीडर करो आपके पास एक ऑब्सक्ट है जिसका मास एम के बराबर है और उसका वेट जो है वह डैट इस एकोल ट अगया हमने फोउर स्प्लाई की अगर आप कह सकते हो कि प फोर्स लग रही है इस डाइक्शन में और एक जो है मूव करके डिस्पेश्मेंट उसका हो गया जया उसको वह यहां से इस पिशिशन से इस पिश्षивает तक मूव करके चला गया ऐसे case में उसको force of friction लगेगी और force of friction की जो direction होगी वो motion के opposite direction में होती है तो this f is a force of friction हमें निकालना है यहाँ work done तो work done किसके बराबर होता है work done is equal to force and multiplication of force and displacement तो सबसे पहले force कितनी लग रही है उस चिसको हम consider करेंगे अब इस case में हम यह consider करते हैं कि object जो है वो uniform motion के साथ चल रहा है और अगर object uniform motion के साथ चल रहा है तो ऐसे case में जितनी applied force होगी that will be equal to force of friction क्योंकि extra force कोई नहीं लग रही है acceleration कोई नहीं है तो applied force और force of friction दोनों आपस में एक दूसरे के equal रहेंगे तो force of friction किसके बराबर होती है force of friction is equal to mu r हमने laws of limiting friction में पढ़ा था है पर यहां पर mu k लिखा हुआ है mu k का मतलब coefficient of friction kinetic के लिए है यह आपके पास limiting friction का coefficient नहीं होगा kinetic friction का coefficient रहेगा यहां पर f is equal to mu k multiply by r और r normal reaction किसके बराबर होगा normal reaction equal और opposite किसके है weight k that's value is equal to mg तो mu mg आपके पास force हो गई this is the force of friction जो कि उस block के उपर लग रही है now मैंने पहले आपको जैसे बोला कि without acceleration अगर block move कर रहा है तो force of friction is equal to applied force applied force को हमने p के साथ represent किया हुए p is equal to f and f is equal to mu multiply by mg now work done which is equal to force into displacement that will become mu mg s simple सा छोटा सा formula है आपके पास कि work done अगर आपका object जो है against friction move कर रहा है तो उसके उपर हमें बाहर से कितना work done करना पड़ेगा तो वो work done किसके बराबर हो जाएगा mu mg s is a displacement g is a acceleration due to gravity m is the mass of the object and mu is the coefficient of kinetic friction ये तो हमारे पास case हो गया अगर object horizontal surface के उपर चल रहा है बट मैंने अभी starting में आपसे बोला कि आपके बास जो object है वो inclined plane के उपर भी हो सकता है तो inclined plane में condition थोड़ी सी different हो जाती है तो यहां पर भी आपके पास inclined plane के अंदर ही दो cases बन जाते हैं कि inclined plane के उपर object उपर की तरफ चल रहा है जहां फिर inclined plane के उपर object डाउन चल रहा है तो पहले हम डाइग्राम के उपर यहां पर देखते हैं सुद्स इस situation में motion को ऊपर की तरफ रिप्रेजेंट किया है यानि कि object ऊपर की तरफ मूब कर रहा है तो यह inclined plane है inclined plane का जो angle of inclination है वो थीटा के equal है horizontal के साथ weight हमेशा vertically downward होता है मैं पहले भी आपको बोल चुका हूँ तो mg is equal to downward और normal reaction जो है वो हमेशा surface के perpendicular होता है तो उपर की तरफ चला गया perpendicular to the surface अब ऐसी situation में इसको simplify करना पड़ेगा हमें solve करने के लिए हम mg के दो components बनाएंगे दो rectangular components अल्रेडी हम पिछली units में कर चुके हैं एक component mg cos theta होगा एक component mg sin theta होगा यह theta cos theta क्यों आया है वह हमने पहले ही बात की थी कि जब रिजॉल करते हैं components को तो एंगल के साथ वाला जो component होता है वो cos theta होता है और दूसरा component sin theta होता है अब angle यहां पर theta किस तरह से आया है अगर इस diagram को consider करते हो then this angle is 90 degree तो यह उपर वाला जो angle होगा और यह वाला एंगल इन दोनों का sum 90 degree होगा तो अगर यह theta है तो यह वाला एंगल कितना हो जाएगा 90 minus theta अगेन यह perpendicular है अगर यह 90 बने theta है तो यह इधर वाला जो angle होगा that will be equal to theta तो यह angle और इस side वाला angle दोनों आपस में equal रहेंगे नो component के उपर तो mg के दो component हो गए mg cos theta and mg sin theta object ओपर की तरफ move कर रहा है तो force of friction किस तरफ होगी नीचे की तरफ downward होगी अभी situation में आपके पास ऊपर की तरफ inclined plane के long जो force लग रही है that is equal to p उपर की तरफ है और नीचे की तरफ लग रही है mg sin theta और साथ में force of friction यह दोनों ही नीचे की तरफ है अब normal reaction r है उसके opposite equal और opposite जो है mg cos theta रहेगा अब mathematical expressions पर आते हैं आर इस इकल टो mg cos theta कि force of friction is equal to mu r होता है हमने पहले भी किया हुआ है अब आर की value क्योंकि mg cos theta तो force of friction किसके बराबर हो जाएगी mg cos theta और डाइग्राम में क्योंकि यह acceleration नहीं है फिर से वही बात करेंगे कि acceleration नहीं है motion के अंदर तो peak इसके बराबर होगा upward direction में जो force होगी और downward direction में जो forces हैं दो यह आपस में equal और opposite रहेंगी तो p is equal to mg sin theta plus force of friction और force of friction हमाँ अलड़ी कर चुके हैं उपर which is equal to mu mg cos theta mg common नहीं कर सकता है दोनों cases में से दोनों terms में से mg common निकाला sin theta plus mu cos theta this is the value of force बट हमने तो निकालना work done है तो work done किसके बराबर होगा force into displacement तो हम s के साथ इसको multiply कर देंगे this is the value of work done when object move upward तो upward होगा तो mg sin theta plus mu cos theta multiply by s अब दूसरा case हम consider करते हैं अगर downward move कर रहा है object inclined plane के उपर कि डियाग्राम में mg पहले की तरह ही है प्रपेंडिकुल वर्टिकल टूदा सॉफेस वर्टिकल टूदा जो आपका वर्टिकल डिरेक्शन में रहेगा mg उसके बाद इसके दो components किये mg cos theta mg sin theta जैसे उपर किये थे उसी डिरेक्शन में है उसी तरह से है नॉर्मल रेक्शन प्रपेंडिकुलर टूदा सॉफेस हो गया mg cos theta उसको balance करेगा अब क्योंकि object नीचे की तरफ मूव कर रहे है तो ऐसी situation में force of friction उपर की तरफ रहेगी अब P भी नीचे की तरफ होगा क्योंकि नीचे की तरफ मूव करवा रहे हैं तो force जो applied force है P वो भी नीचे की तरफ ही रहेगी तो ऐसी situation में mg sin theta plus P that will be equal to F तो यह थोड़ा सा difference आ गए जब ऊपर जा रहे हैं और फिर नीचे की तरफ हम move कर रहे हैं तो diagram में के बाद mathematical expression में आपके पास के आ जाएगा F is equal to mu r यह पहले भी इसी तरह से था उपर वाले के इसमें भी mu mg cos theta यहाँ पर भी mu mg cos theta same value है but now P is equal to F minus mg इसको दूसरी form में करोगे तो mg sin theta अगर इस तरफ लेके आते हो तो P plus mg sin theta is equal to F मैंने आपको बोला था कि यह नीचे वाली दोनों forces उपर वाली force के बराबर है but here mg sin theta को equation को आप equality sin के दूसरी तरफ लेके जा रहे हो so it will become P is equal to F minus mg sin theta F की value put करो mg पहले की तरह common निकालो तो mu cos theta minus sin theta रहेगा और work done किसके बराबर हो जाएगा work done is equal to force multiply by displacement तो mg mu cos theta minus sin theta साथ में क्या आ जाएगा s अब difference क्या है दोनों में अगर object नीचे की तरफ move कर रहे है तो mu cos theta minus sin theta और अगर उपर की तरफ जा रहे है तो mu cos theta plus sin theta तो यहाँ पर plus का sign है यहाँ पर minus का sign लगेगा that is the difference कि अगर object उपर की तरफ जा रहा है जा फिर नीचे की तरफ जा रहा है तो this is for the work done अगर object जो है वो move कर रहा है inclined plane के उपर आइजर उपर की तरफ जा फिर नीचे की तरफ इससे पहले हमने किया horizontal direction में तो यह तीनों अपने cases करने हैं अब इनी जो आपके पास जो results हैं को use करके हमने जो है